नमस्कार, स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ आप सभी का। और आपने थंबनेल पढ़ लिया, बड़ा महत्वपूर्ण है कि कल की सुबह होगी कुमार अवस्था के साथ और पर्चा हो गया तैयार, नई तकदीर लिख दी। एक्चुअल में क्या है, जो भी परिवर्तन होते हैं ज्योतिष में उनका एक व्यापक प्रभाव हमारे जीवन पर पड़ता है। आप सभी जानते हैं हाल में एक बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ है और वो है शुक्र ग्रह का। शुक्र ग्रह एक लंबे समय के बाद अपनी राशि तुला में आए हैं और इनके अपनी राशि में आते ही एक मालव्य राजयोग भी बना है और कुछ राशियों के लिए और भी शुभ योग बने हैं। परंतु अब शुक्र ने परिवर्तन करने के बाद तुरंत फल देना शुरू बहुत ज़्यादा वाला नहीं दिया, वो ज़्यादा फल देने का भी एक टाइम पीरियड होता है। अब जो आगे आने वाले दिन रहेंगे उनमें शुक्र बहुत ज़्यादा फल देगा, यानी कि कल सुबह, यानी कि 5 दिसंबर की सुबह से लेके आप मान करके चलिए लगभग 10 दिन का समय तो ऐसा रहेगा जिसमें शुक्र बहुत अच्छा फल देने वाले हैं। अभी फ़िलहाल मैं आपसे 10 दिसंबर तक की बात करूंगा, उसके बाद और उसको आगे डिटेल में एक और वीडियो बनाऊंगा। अवस्था बदलेगी, 6 से लेकर के 12 डिग्री तक शुक्र ग्रह तुला राशि के अंदर कुमार होंगे तो एक कुमार अवस्था का जोश आएगा। पहले बहुत कम फली थे, अब थोड़ा मध्यम फली हो जाएंगे। तो इस फल का जो प्रभाव है वो कौन-कौन सी राशियों पर पड़ेगा, ये जानकारी मैं आपको दूंगा। इसलिए वीडियो को पूरा सुने, अंत तक सुने, आपको बहुत कुछ सीखने को और समझने को भी मिलेगा। अब सबसे पहले जैसे ये छः डिग्री में प्रवेश करेंगे तो कल 5 दिसंबर से जो रिजल्ट मिलेंगे मेष राशि के हमारे सभी दोस्तों को वो बड़े शुभ हैं, क्योंकि एक मालव्य राजयोग जो बना हुआ है इसका पूर्ण रूप से आपको 5 दिसंबर से रिजल्ट मिलने शुरू हो जाएंगे। तो एक अच्छी बात है। शुक्र के पास पैसा है, फाइनेंस है, अन्न धन द्रव्य पदार्थ, ये सारी चीज़ें शुक्र के पास हैं, यानी कि इन चीज़ों से रिजल्ट और धन के द्वारा राज्य शक्ति की प्राप्ति होना, धन के द्वारा मंत्रिमंडल का हिस्सा बनना, यानी कि व्यक्ति की उन्नति होगी। अगर ये राजयोग आपका बाय बर्थ भी बना हुआ और ये राजयोग आपका भी गोचर में भी बन गया है तो यानी कि सेम सिचुएशन बन गई आपकी, और आपने भी हाल में चुनाव जीता है तो आपको मंत्री पद भी मिल सकता है, यानी कि आप बड़े पदों पर आसीन हो सकते हैं। ऐसी आपकी गोचरीय स्थिति मुझे नज़र आ रही है। और इनफैक्ट आपकी राशि को भी, मेष राशि को शुक्र देख रहे हैं तो आपके व्यक्तित्व को भी बढ़ाएंगे, आपकी भाषा शैली को भी मजबूत करेंगे, आपको लोगों का स्नेह प्रेम भी प्राप्त होगा, ऐसा भी आपकी पत्री कहती है। ये मेष राशि का फल है जो कि मालव्य राजयोग बना हुआ है और बहुत महत्व रखता है दोस्तों ये, क्योंकि सामने से देवगुरु बृहस्पति भी देख रहे हैं। दो शुभ ग्रहों की का दृष्टि में भी योग बना हुआ है, यानी कि संधि हो जाना। अगर आपका अपने पार्टनर के साथ में मतभेद चल रहा है, रिश्ते टूटने जैसी स्थिति में है, तो आपस में संधि हो जाएगी कि चलो कोई नहीं, बैठ के शांति से निपटाते हैं, लड़ते नहीं हैं, एक बार फिर चांस दे देते हैं, फिर साथ में रहना शुरू कर देते हैं, ऐसा ग्रह गोचर बनेगा।
अब इसी प्रकार से मैं आपसे नेक्स्ट राशि के बारे में बात करूंगा और नाम रहेगा मिथुन। अब मिथुन के दोस्तों आपको कैसे एडवांटेज मिलेगा? क्या आपके ये एजुकेशन के घर में, बुद्धि उन्नति के घर में, नीति के घर में, शास्त्र के घर में, विद्वानता के घर में, इस घर में गोचर होगा। अब यहाँ पर इनका जो गोचर होता है वो बड़ा महत्व रखता है, क्योंकि शुक्र से हम अकस्मात धन लाभ को भी देखते हैं, क्योंकि ये फिफ्थ हाउस में बैठा है और ये जुए सट्टे लॉटरी ऐसी चीज़ों से धन लाभ प्राप्त होना, इसके अलावा कोई शास्त्रों से या आपका तर्क वितर्क का काम है, लेखन का काम है, आपका अध्यापन का काम है, प्रबंधन का काम है आपका, तो आपको लाभ प्राप्त होगा। इसके अलावा आपकी आध्यात्मिक रुचि भी बढ़ेगी, मनोरंजन से आपको लाभ प्राप्त होगा और ये आपको पाँच तारीख से लाभ मिलना शुरू हो जाएगा दिसंबर महीने में, क्योंकि जो अवस्था है वो प्रभावी रूप से मजबूत बनेगी और अच्छा रिजल्ट मिलने लगेगा। जब भी कोई ग्रह विषम राशि में हो, यानी कि ऑड नंबर में, जैसे भी शुक्र तुला राशि में है तो ऑड नंबर में है, तो छः से बारह में कुमार होती है और आगे अठारह तक फिर बारह जैसी समाप्त होगी तो आगे की जो अवस्था होती है अठारह डिग्री तक वो होती है युवा अवस्था। तो एक तरीके से अब आपके लिए रिजल्ट बहुत शुभ वृष राशि के लिए भी तैयार हो चुके हैं, बिल्कुल चिंता मत करिए। और जो खर्चे बहुत ज़्यादा बढ़े हुए थे उनमें भी अब कमी आएगी। बात करता हूँ कर्क राशि की। कर्क के जो स्वामी ग्रह हैं वो तो चंद्र हैं, पर शुक्र ग्रह के द्वारा एक मालव्य महापुरुष राजयोग बना हुआ है। ये राजयोग बड़ा बेहतरीन होता है और इस राजयोग में आपको लाभ प्राप्त होगा, क्योंकि लाभेश होकर के शुक्र ने राजयोग बनाया और कल पाँच दिसंबर से प्रभावी रूप से अपना रिजल्ट देना शुरू करेंगे। तो यानी कि स्थायी संपत्ति से लाभ प्राप्त होगा, मकान से, जायदाद से, भूमि से, सवारी का सुख, चौपाई का सुख, मित्र बंधुओं का सुख, परोपकार का जो भाव है या परोपकार से रिलेटेड आप काम करते हैं उसमें आपको प्राप्त होगा। गृह खेत से लाभ प्राप्त होगा, बाग बगीचे, खेत खलियान, ऐसी सब चीज़ों से आपको बहुत शुभ रिजल्ट मिलने प्रारंभ होंगे। ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। आपके जो गोचरीय स्थिति है वो बहुत ही अनुकूल बनती हुई नज़र आ रही है। दोस्तों अब मैं आपसे बात करता हूँ नेक्स्ट राशि के विषय में। नाम रहेगा कन्या। अब कन्या राशि को क्यों एडवांटेज मिलेगा उसका कारण समझिए। एक तो इनकी अवस्था बलवान हो जाएगी, पैसे पर आकर के बैठ जाएंगे, सेकंड हाउस में बैठेंगे, भाग्य को लेकर के बैठेंगे। और सेकंड हाउस जो होता है ना वो शरीर की रक्षा के लिए होता है, क्योंकि सेकंड हाउस पैसे का हो गया और प्रथम भाव शरीर का हो गया, तो शरीर को सुरक्षित आप धन से ही रख सकते हो। अगर पैसा नहीं होगा तो आप देखो लोग दवाइयों के अभाव में भी तो मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं। पैसा नहीं होता तो इंजेक्शन भी नहीं लगवा पाते हैं, भूख अपना भूखा पेट वो नहीं भर पाते हैं। यानी कि शरीर सुरक्षित धन से होता है, इसलिए ज्योतिष में दूसरे स्थान को धन की महत्वता ही दी गई है। तो यहाँ पर शरीर की सुरक्षा के लिए धन के संसाधनों में पूर्ण रूप से इजाफा होगा। Film line, glamour, cosmetic industry से लाभ प्राप्त होगा।
आपको कुछ वस्त्र निर्माता हैं आप तो उसमें लाभ प्राप्त होगा। आप ग्रोसरी आइटम बनाते हैं उसमें लाभ प्राप्त होगा। कुटुंब से सुख प्राप्त होगा, आपको पारिवारिक सुख प्राप्त होगा। मित्र से, विद्या से, खाद्य पदार्थ से, वस्त्र से, दाहिने आपके शरीर के हिस्से में अगर कोई कष्ट चल रहा है तो उसमें आपको मुक्ति मिलेगी। स्वर से, संगीत से आपको लाभ प्राप्त होगा, लेखन से लाभ प्राप्त होगा और आप कोई आभूषण से रिलेटेड काम करते हैं उसमें भी आपको लाभ प्राप्त होगा। पिता से भी सहयोग प्राप्त होगा। इसके बाद नेक्स्ट नंबर पर बात करेंगे हम तुला राशि के बारे में। तुला राशि में खुद शुक्र बैठे हैं, मालव्य नाम का महापुरुष राजयोग बना और आयु के भी स्वामी हैं, यानी कि अपनी आयु को सुरक्षित करेंगे खुद की, पर कोई चोट दुर्घटना का योग बनाएंगे पर आयु को सुरक्षित कर देंगे। अब प्रथम भाव में बैठे हैं तो प्रथम भाव ज्योतिष में बड़ा महत्व रखता है, क्योंकि इस घर से हम बहुत सारी चीज़ें देखते हैं। इससे शारीरिक रूप देखते हैं, शरीर से प्रथम भाव से प्रेम भाव देखते हैं, व्यक्ति का मान सम्मान देखते हैं, स्वास्थ्य देखते हैं। तो ये घर आपका मजबूत होने का मतलब है कि बाकी की सारी चीज़ों का बलवान होना। तो ये जो राजयोग एक आपका बना हुआ है शुक्र ग्रह के द्वारा, जिसको मालव्य राजयोग बोला जाता है, ये राजयोग बड़ा अच्छा होता है और बड़ा सुंदर होता है। इसके द्वारा भी आपके आगे कार्य सिद्ध होंगे। अब मैं आपसे बात करना चाहता हूँ नेक्स्ट राशि के बारे में, जिसका नाम रहेगा धनु। आपकी जो ग्रह स्थिति रहेगी धनु वालों, वो लाभ के दृष्टिकोण से अच्छी है, क्योंकि लाभ स्थान पर स्वयं राशि के शुक्र रहेंगे, बट रोगेश होकर रहेंगे। स्वास्थ्य को पीड़ा बिल्कुल लेकर के जाएंगे, हेल्थ रिलेटेड आपको डिजीज़ बराबर परेशान करते रहेंगे और आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, पर बड़े भाई बहनों से सुख आपको प्राप्त होगा, ऐश्वर्य संपत्ति लाभ प्राप्त होगा। और अगर आपका कोई एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है तो आपको यहाँ पर अपने जीवन साथी के अलावा आपने जहाँ आपका अफेयर चल रहा है उससे आपको लाभ प्राप्त होगा। और अगर आपने दो विवाह किए हुए हैं तो भी आपको दूसरी पत्नी से लाभ प्राप्त होगा। यदि मैं बात करूँ नेक्स्ट राशि की तो मकर राशि को लेना चाहूँगा। आपके लिए मालव्य राजयोग और एक केंद्र त्रिकोण राजयोग दोनों एक साथ बने हुए हैं, वो भी दसम भाव में, और पाँच दिसंबर से शुक्र की स्थिति और ज़्यादा बलवान हो जाएगी। तो ये कहा जा सकता है कि शुक्र आपको आजीविका के साधनों में बढ़ोतरी करेंगे, राज्य में प्रतिष्ठा, पदोन्नति के, नौकरी व्यापार में लाभ प्राप्त होना, विदेश यात्रा का अवसर प्राप्त होना, जीविका के साधन बढ़ना, कार्य सिद्धि होना, नेतृत्व क्षमता बढ़ना, सरकार से लाभ प्राप्त होना, वायु यात्राएं होना, ऐसी सब तमाम प्रकार की जो परिस्थितियां हैं वो यहाँ पर बनती हुई नज़र आ रही हैं और बहुत शुभ रूप में बनती हुई नज़र आ रही हैं। इसमें किसी प्रकार का किंतु परंतु दो मत नहीं है। अब मैं आपसे बात करना चाहता हूं नेक्स्ट राशि के विषय में, और वो रहेगी कुंभ। जितने भी जातक मुझे अभी फिलहाल कुंभ के सुन रहे हैं, आपका जो ग्रह गोचर रहेगा उसके अनुसार भाग्य स्थान पर शुक्र रहेंगे, केंद्र त्रिकोण राजयोग बना के भाग्य को मजबूत करेंगे। राशि में शनि का शश राजयोग बना हुआ है, यानी कि भाग्य प्रबल होगा, नवम भाव प्रबल होगा, सुख साधन प्रबल होंगे। इसका मतलब विदेश यात्रा, उत्तम विद्या का लाभ प्राप्त होना, तीर्थ यात्राएं होना, मानसिक वृत्ति मजबूत होना, आपकी दान धर्म की भावना आप में ज़्यादा उत्पन्न होना, यश कीर्ति आपकी बढ़ना, ऐसे ग्रह योग, सुंदर ग्रह योग मुझे यहाँ पर बनते हुए नजर आ रहे हैं। इसमें किसी प्रकार का किंतु परंतु नहीं है। यह है आपका फल।
अगर आप भी अपनी कुंडली बनवाना, दिखवाना, पूजा पाठ, रत्न या रुद्राक्ष लेना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार।